मैं आप लोगों को एक चीज़ बता दूँ, मैं अपने घर का काम ना अपनी ही क्षमता अनुसार करती हूँ कि जितनी मेरे अंदर क्षमता है। आप लोगों को मैं ये बता दूँ कि मेरे को दस साल हो गए किडनी की बीमारी झेलते हुए। ऐसा नहीं है कि मुझे कुछ होता नहीं है। मैं चल रही हूँ, दौड़ रही हूँ, भाग रही हूँ, घर में काम कर रही हूँ तो मुझे कुछ नहीं होता है। होता है, मेरे घर में मेरी फैमिली को पता है कि मुझे कब कितनी परेशानी होती है। अभी मेरे ख्याल से करीबन तीन दिन पहले मैं उठ भी नहीं पाई थी बिस्तर से कि इतनी मेरी हालत ख़राब हो गई थी। मेरे को लगा कि अब मुझे हॉस्पिटल में एडमिट ही होना पड़ेगा। लेकिन आप लोगों को मैं ये बताना चाहती हूँ कि घर के काम किसी दूसरे को देख के मत कीजिए। अगर आपके अंदर क्षमता है, आपके अंदर हिम्मत हो रही है तो आप उस काम को करिए, नहीं हो रही तो छोड़ दीजिए। पहले मैं भी इस कामों के पीछे भागती थी, मेरे घर में साफ़ सफाई होनी चाहिए, हर किसी को पसंद है भाई अपने घर में साफ़ सफाई रखना, हर हर महिला को, को पसंद है कि मेरा घर साफ़ सुथरा रहे, लेकिन हो सकता है वो कुछ और भी काम कर रही हो। तो सामने वाले को भी कोशिश करनी चाहिए कि किसी के ऊपर उंगली ना उठाएं। अगर अगर आप किसी के घर जाते हैं और देखते हैं उसका घर साफ़ नहीं है तो कभी भी उसकी तरफ उंगली मत उठाइए कि उसका घर साफ, उसकी क्षमता उसमें जो हो सकता है वो कुछ और भी काम कर रही हो अपनी लाइफ में, कुछ और सीख रही हो, कुछ और करने की कोशिश कर रही हो। मैं आज से पहले जिस काम के लिए इतना परेशान रहती थी, बच्चों को भी पीट देती थी, वो काम ने मुझे क्या दिया? मुझे नहीं लगता कुछ दिया, बिल्कुल भी कुछ नहीं दिया। बस ये था, आज मैं, ऐसा नहीं है कि मैं कुछ काम नहीं करती हूँ, मैं हर काम करती हूँ घर में, लेकिन उतना ही काम करती हूँ जितनी ज़रूरत होती है। बर्तन की ज़रूरत है, बर्तन मांज दिए, साफ़ कर दिया, ठीक है। एंट्रेंस मुझे साफ़ चाहिए थोड़ा, कर दिया जी। कपड़े उतने ही धोती हूँ जितनी कि कल के लिए रिक्वायरमेंट है। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप हर रोज़ कीजिए। मैं एक चीज़ और बता दूँ कि क्या होता है कि अपने हस्बैंड को भी मैं जो कपड़े होते हैं ना, सुबह सुबह एक पैंट निकाली, एक शर्ट निकाली, उसी समय प्रेस करी, दो तीन मिनट लगते हैं और उसी समय उनको भेज दिया। ये नहीं कि अरे मेरे को इतने कपड़े हो गए, मैं प्रेस ही करने पे लगी हूँ। अरे हमारे पास भी बहुत काम होता है। एक हाउस वाइफ होने के नाते ये नहीं होता कि हम घर में बैठे रहते हैं। अगर यहाँ आप लोगों ने कभी देखा होगा कि अगर हम लोग ना जो घर में रहती हैं महिलाएं, अगर वो अपने फ्रेंड से या अपनी फैमिली में कभी बात भी कर रही हो तो वो बात करते करते भी घर का काम करती हैं। क्यों करती हैं? क्योंकि उनको अपने घर के काम की भी ज़्यादा चिंता है। तो कभी भी मेरा आप लोगों से हाथ जोड़ के विनम्र निवेदन है कि कभी किसी के घर की साफ़ सफाई को देखकर उसकी तुलना मत कीजिए। जाइए उसको कंफर्टेबल कीजिए। अगर आप उसके घर जा रहे हैं, उसने घर में नहीं क्लीन किया है तो उसको कंफर्टेबल कीजिए कि कोई बात नहीं, आप वो शायद कुछ ना कुछ कर रही होगी अपनी लाइफ में, कुछ काम होगा उसका अर्जेंट लाइफ में, हो सकता है वो जॉब कर रही हो, वो हो सकता है वो कुछ और सीख रही हो। तो इसलिए कभी भी मुझे लगता नहीं है कि घर के कामों से हमें कुछ मिला है।